Hello everyone, this is Aman Agarwal. So guys, काफी टाइम से मेरे पास मेल्स आ रही थी, आप लोग की कमेंट्स आ रही थी कि भैया कोई ऑफ कैंपस अपॉर्चुनिटी लेके आओ। तो आज मैं आप लोग के लिए एक ऑफ कैंपस अपॉर्चुनिटी लेके आ चुका हूं। एंड ये ऑफ कैंपस अपॉर्चुनिटी एक बहुत बड़ी कंपनी की तरफ से होने वाली है, विच इज इन्फोसिस। तो आप सभी स्टूडेंट्स इन्फोसिस को सभी स्टूडेंट्स जानते हैं। एंड सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है कि जैसे आपकी ऑन कैंपस अपॉर्चुनिटी होती है वैसे आपकी ऑफ कैंपस अपॉर्चुनिटी होती है। हर साल कई सारे ग्रेजुएट्स, कई सारे कैंडिडेट्स ऑफ कैंपस अपॉर्चुनिटी के थ्रू भी हायर होते हैं। तो मैं सभी स्टूडेंट्स को बता देता हूँ, जितने भी स्टूडेंट्स टायर थ्री कॉलेजेस से, टायर थ्री कॉलेजेस के अंदर ऑन कैंपस अपॉर्चुनिटीज कम होती है, ऑन कैंपस कॉलेजेस के अंदर कंपनीज कम आती है। तो आप लोगों को ऑफ कैंपस अपॉर्चुनिटीज पे भी ध्यान रखना है। जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करता हूं वैसे ही आप लोग को वीडियो देख लेनी है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर आप लोग को ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियो चाहिए, ऐसी अपॉर्चुनिटीज चाहिए, क्योंकि ऐसी अपॉर्चुनिटी कभी मिस मत करना, अप्लाई करते रहना। एंड इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को सारा कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं। एंड जल्दी से जल्दी अप्लाई कर लेना, क्योंकि कभी भी अप्लाई लिंक आपको पता है एक्सपायर हो जाता है। तो जल्दी से जल्दी इस अपॉर्चुनिटी को अप्लाई कर लेना। बट उससे पहले मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बता देता हूँ, कैसे कैसे अप्लाई करना है, क्या क्या इसका प्रोसेस होने वाला है, कंप्लीट डिटेल बताता हूँ। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के साथ। एंड जितने स्टूडेंट्स भी चैनल पर नहीं है जरूर सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं आप लोग को दिखा देता हूँ Infosys InStep ranked as a best internship program. तो ये आप लोग की इंटर्नशिप होने वाले जितने भी हमारे 2025 Batch के कैंडिडेट्स हैं, सभी स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। अभी बात करते हैं कि भैया अप्लाई कैसे करना है। अब आप लोग देख सकते हो कि ये आप लोग को 3300 plus interns, 2220 partner university and 70 case studies, ठीक है। तो ये कंप्लीट प्रोग्राम आप लोग के लिए होने वाला है। एंड अब आपको अप्लाई कैसे करना है उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। आप लोग को यहाँ पे अप्लाई नाउ पे जाना है। एंड उसके बाद मेरा यहाँ पे लॉगिन हो चुका था पहले से ही। आप लोग का, आप लोग को लॉगिन करना पड़ेगा। अगर आपकी पहले से इन्फोसिस के अंदर अकाउंट है तो आप लोग लॉगिन कर सकते हो, वरना आपको रजिस्टर करना पड़ेगा, या फिर आप कंटिन्यू विद गूगल भी कर सकते हो। तो जैसे आप कंटिन्यू विद गूगल करोगे या लॉगिन करोगे तो आपकी एप्लीकेशन फर्दर आ जाएगी। ऐसे आप लोग को शो होगा डेटा पूरा का पूरा एंड आपका अकाउंट दिख जाएगा यहाँ पे आपको, ठीक है। तो ये पूरा एप्लीकेशन प्रोसेस है जिसके अंदर आपको रेज्यूमे, अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, fields marked in star are mandatory, ठीक है। रेज्यूमे आप लोग को यहाँ पे अपना अटैच करना है, ठीक है। नाउ कम टू द, आपका नेम ऑलरेडी रहेगा, जो भी आप मेल ईमेल से ऐड करोगे वो आपका नेम यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। लास्ट नेम आपका आ जाएगा, ईमेल से ही फैच कर लेगा डेटा। पर्सनल ईमेल आ चुकी है। एंड यहाँ पे आपको यूनिवर्सिटी ईमेल भी डालनी है, कंट्री कोड भी डालना है, मोबाइल नंबर भी डालना है। देन उसके बाद what are you studying and where, तो अपना रीजन सेलेक्ट कर लेना जिस भी आप रीजन से हो। फिर अपनी यूनिवर्सिटी का नेम सेलेक्ट कर लेना, हर कॉलेज की यूनिवर्सिटी होती है तो वो सेलेक्ट कर लेना, स्ट्रीम सेलेक्ट कर लेना यहाँ से, ठीक है।
और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, काफी कॉलेजेस के अंदर यूनिवर्सिटीज नहीं होते, खुद के ही कॉलेजेस होते हैं। तो अगर वहां पे आपको क्या करना है, choose others in case your university is not present. काफी स्टूडेंट्स की यूनिवर्सिटी प्रेजेंट नहीं हो सकती है इस टॉगल के अंदर, ये जो पूरा पूरा टॉगल है जैसे आप सर्च करोगे, अगर यहाँ पे आपको नहीं प्रेजेंट है तो यहाँ पे आपको अदर्स, चूज अदर्स, तो आपको अदर्स यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। करंट एकेडमिक लेवल, जो भी आपका करंट एकेडमिक लेवल है वो आपको यहाँ पे आपको बैचलर्स है तो आपको बैचलर्स कर देना है, ठीक है। तो वो सब चीज आपको यहाँ पे फिल कर देनी है। अकेडमिक ईयर आप 2025 बैच से हो, लाइक 2024 बैच से हो, तो जिस भी बैच से हो वो आपको यहाँ पे मेंशन कर देना है। एक्सपेक्टेड ग्रेजुएशन, यहाँ पे आपकी एक्सपेक्टेड ग्रेजुएशन कब आपकी कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। तो जब भी आपकी ग्रेजुएशन कंप्लीट होगी जैसे 2025, तो वो आपको यहाँ पे फिल कर देना है। देन उसके बाद बात करते हैं ग्रेडिंग सिस्टम, जितनी भी आपकी अब तक सीजीपी है, जितनी भी आपकी अब तक करंट सीजीपी है वो आप लोग को मेंशन करनी है। उसके बाद की स्किल्स, एग्जाम्पल जावा, पाइथन, ये एग्जाम्पल बता दिए। जो भी जहां भी आपका देखो सबसे इंपॉर्टेंट चीज होता है स्किल्स, जो आपकी इंपॉर्टेंट स्किल्स है, मतलब जो आपको ऑलरेडी आती है, क्योंकि जैसे आप एप्लीकेशन प्रोसेस करोगे उसके बाद आपकी शॉर्ट लिस्टिंग आएगी, जो भी आपका पूरा प्रोसेस होगा, चाहे आपका इंटरव्यू हो कुछ भी हो, तो वही स्किल्स मेंशन करना जो आप लोग को आती है। एरिया ऑफ इंटरेस्ट, आपका किस एरिया में इंटरेस्ट है, आपका डेटा एनालिटिक्स में है, ऑटोमेशन में है, रोबोटिक्स में, वो आपको मेंशन करना है। Where would you like to intern, select country of permanent work authorization, internship country, internship city, preferred year of starting the internship, preferred month of starting the internship and submit करके आपकी पूरी की पूरी कंप्लीट एप्लीकेशन आपकी सबमिट हो जाएगी। अब बात करते हैं जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, जिसको बिल्कुल भी मिस मत करना, आप लोग को रेफरल लेके इन्फोसिस के इंजीनियर से रेफरल लेके आप लोग को इस अपॉर्चुनिटी के अंदर अप्लाई करना है। अब रेफर कैसे मिलेगा वो मैं आपको बता देता हूँ। तो आप लोगों को हीटो पे सर्च करना है, डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, मेरे लिंक से आप जब ओपन करोगे तो आपको टेन परसेंट का भी ऑफ मिल जाएगा। एंड डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक है, जाके बस आपको ओपन करना है, आपको लिखना है suggest me Infosys software engineer from free to hundred rupees. या फिर अगर आप कोई, मतलब देखो हर स्टूडेंट क्या चाहता है कि फ्री में चीजें मिल जाए, तो जब यहाँ पे फ्री में आप डालोगे, ऑलरेडी काफी जो यहाँ पे आप लोग को मेंटर्स मिलेंगे वो चार्ज करते हैं, बट फ्री भी है। अभी मैं फ्री आपको दिखा देता हूँ, देखो ये फ्री है। यहाँ पे जब आप अंशु कुमार, ये अंशु कुमार आ गया L two software development engineer, ठीक है। तो जैसे आप यहाँ पे उनकी प्रोफाइल ओपन करोगे, आपको करना क्या है वो मैं आपको बताऊंगा। जैसे आपने यहाँ पे प्रोफाइल ओपन की है, ये आपको चीजें यहाँ पे मेंशन हो जाएगी। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा discovery call, have a question, priority DMs, ask me anything, career guidance, one to one mentorship. अगर आपको रियल में मेंटोरशिप चाहिए तो आप मेंटोरशिप ले सकते हो, जो बहुत ज्यादा चार्ज है, आठ सौ रुपये का चार्ज है। बट मैं आपको कहूंगा कि आपको फ्री में काम करना है, आस्क मी एनीथिंग, ठीक है, क्योंकि हमें रेफरल लेना है। आस्क मी एनीथिंग पे जाना है, एंड डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक है, सब चीज मैंने आपको बता दी है। ये बिल्कुल फ्री में होगा ना, यहाँ पे आपको किसी का डिस्काउंट कोड ऐड करना है, कुछ नहीं करना है, ठीक है। आपको यहाँ पे अपना नेम और ईमेल एड्रेस फिल करके या आपको अपना जो भी आपका डीएम है वो सेंड कर देना है, आपको रेफरल के लिए उनसे पूछ लेना है, डीएम कर देना है रेफरल के लिए। एंड अगर आपको इस इन्फोसिस अपॉर्चुनिटी में इंटरेस्ट है एंड आपको गाइडेंस चाहिए कि भैया हमें ये बता दो कि इसमें क्या क्या चीजें पूछी जाएंगी, क्या इनका प्रोसेस होगा, तो वो भी आप पूछ सकते हो। बट आप यहाँ पे रेफरल ले सकते हो। हर स्टूडेंट्स को बोल रहा हूँ रेफरल लेके इस अपॉर्चुनिटी में अप्लाई करना, जो कि आपको फ्री में मिल जाएगा। आप लोग देख सकते हो टोटल अमाउंट जीरो एंड आप सेंड कर सकते हो डीएम। जैसे आप डीएम सेंड करोगे, यहाँ पे लिख रहा है रिप्लाई इन टू डेज। हो सकता है आपको दस मिनट में रिप्लाई मिल जाए, हो सकता है आपको हाफ आवर में रिप्लाई मिल जाए, बट टू डेज के अंदर आपको रिप्लाई मिल जाएगा, ठीक है। तो आपको जल्दी से जल्दी जाके आपको ये अपॉर्चुनिटी पे अप्लाई करना है एंड रेफरल ले लेना, बहुत सारे आपको मिल जाएंगे। अंशु कुमार आपको यहाँ पे सजेस्ट करना है, ठीक है। सजेस्ट ये मैं आपको प्रॉम्प्ट दे दूंगा जो आपको प्रॉम्प्ट लिखना है। Suggest me Infosys software engineer from free to hundred rupees and यहाँ पे अंशु कुमार की प्रोफाइल आ जाएगी एंड आप बुक कर सकते हो, ठीक है, जो कि बिल्कुल फ्री है। इनसे रेफरल ले लो, आपको रेफरल मिल जाएगा। अब रेफरल से क्या फायदा होता है भैया ये बता देता हूँ। रेफरल से फायदा ये होता है कि जो आपकी शॉर्ट लिस्टिंग होगी उसमें आपको बेनिफिट मिलेगा। जितने भी कैंडिडेट्स रेफरल वाले हैं उन कैंडिडेट्स को प्रायोरिटी मिलती है, उनकी एक एप्लीकेशन अलग एक लिंक लिस्ट में स्टोर हो जाती है, उनकी एक लिंक लिस्ट बन जाती है। तो रेफरल वालों को रेस्पॉन्स का ज्यादा आप प्रोबेबिलिटी मानना कि जितने भी स्टूडेंट्स रेफरल से अप्लाई करेंगे उनको रेस्पॉन्स प्रोबेबिलिटी ज्यादा है कि रेस्पॉन्स आएगा। आ भी सकता है नहीं भी आ सकता है, बट रेस्पॉन्स की प्रोबेबिलिटी ज्यादा है, ठीक है। बट हमारा काम क्या है, अप्लाई करना है।